Students, welcome back to our YouTube channel NB creator. तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे उच्चिष्ट और निम्निष्ट के बारे में, ठीक है ना। तो सभी लोगों ने पढ़ा है, अधिकतर उच्चिष्ट को बोलते हैं Maxima और निम्निष्ट को बोलते हैं Minima. अगर आपको फलन दिया गया है, एक फलन और दो फलन, ठीक है ना, किस तरीके से आप पता करोगे फलन दिया गया है कि ये हमारा उच्चिष्ट है कि निम्निष्ट है, कि ना तो उच्चिष्ट है कि ना ही निम्निष्ट है। तो देखिए, जो फलन होता है, जैसे एक होता है, ठीक है ना, एफ ऑफ एक्स, एक दूसरा फलन होता है एफ एक्स कॉमा वाई, ठीक है। तो इसकी जो उच्चिष्ट और निम्निष्ट निकालने की शर्तें होती हैं उसमें क्या क्या कंडीशन हमें फॉलो करनी होती है। तो सबसे पहले हम स्टेप फर्स्ट को देख लेते हैं, हमें क्या करना होता है। स्टेप फर्स्ट में जैसे हमारा फंक्शन दिया जाता है एफ एक्स कॉमा वाई, तो सबसे पहले हमें एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट निकालेंगे, जिसको आंशिक अवकलन कहते हैं। तो del f upon del x, और यहाँ पर वाई के रिस्पेक्ट में del f upon del y. तो जब भी एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट निकालेंगे तो इसका मान हमेशा ज़ीरो के बराबर होगा, ठीक है ना। पहले स्टेप में, पहले स्टेप में आपको यही करना है कि जो हम फंक्शन दिया जाए, जो भी हमें फलन दिया जाए, उसका फर्स्ट बार आंशिक अवकलन करके x के रिस्पेक्ट में, y के रिस्पेक्ट में, और उनका मान हमें जीरो निकालें, ठीक है ना। जब इनका मान हम सॉरी जब इनके हम जो आंशिक अवकलन जीरो के बराबर करेंगे, उसके बाद हमें क्या करना है, हमें ज्ञात करना है, जब दोनों चीज़ें मिल जाएं, जब ये जो दोनों चीज़ें मिल जाएं तो हमें x और y के दो समीकरण प्राप्त होंगे, ठीक है ना। एक समीकरण हमें फर्स्ट समीकरण प्राप्त होगा और सेकंड इक्वेशन, दोनों समीकरण की सहायता से हमें x और y की वैल्यू फाइंड करना है। जब x और y की वैल्यू फाइंड हो जाती है फिर हम चलते हैं स्टेप सेकंड की ओर, ठीक है। तो स्टेप सेकंड, स्टेप सेकंड में अब हमें क्या करना होता है, इसका सेकंड बार डिफरेंशिएट करना होता है। तो इसका क्या हो जाता है, del square f upon del x square, और तो इसको हम डे आर आर दे देते हैं, ठीक है ना। और del square f upon del x into del y, इसको हम एस दे देते हैं। और इसके बाद del square f upon del y square, इसको दे देते हैं हम टी, ठीक है। अब देखिए हम बताते हैं किस तरीके से हमने किया है। हमने फर्स्ट बार डिफरेंशिएट किया, इसको जीरो के बराबर किया, इसको जीरो, हमें दो इक्वेशन प्राप्त होंगे। इन दोनों इक्वेशन को हम किसी भी तरह से सॉल्व करके आपके ऊपर डिपेंड करता है, हमें एक्स वाई के फलन, एक्स वाई के मान ज्ञात करना है। जब एक्स और वाई के मान हमें प्राप्त होंगे, प्राप्त होने के बाद हम इसका डिफरेंशिएट डबल बार डिफरेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में पुनः, फिर इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे वाई के रिस्पेक्ट में पुनः, और एक बार डिफ्रेंशिएट किसी भी एक फलन का करेंगे एक्स और वाई दोनों को मिलाकर, ठीक है ना। तो आर एस टी हमें तीन वैल्यू हमें मान प्राप्त होंगे। जब हमें तीन मान प्राप्त हो जाएंगे X Y R S T के, तो हमें जो आर की वैल्यू और एस की वैल्यू और टी की वैल्यू जो हमें प्राप्त होंगी, इसको हम कैपिटल टी मान देते हैं या स्मॉल टी कुछ भी, तीन मान प्राप्त होंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, स्टेप थर्ड को लेकर चलेंगे। स्टेप थर्ड में हम क्या करेंगे, तो इसमें स्टेप थर्ड में R T R T minus S square, इनका हम आर टी आर और टी फर्स्ट और लास्ट का हम मल्टीप्लिकेशन करके एस स्क्वायर में से घटा देंगे। तो यहाँ पर अब हमें तीन कंडीशन मिलेंगी, ठीक है। जब S R T minus S square इसकी वैल्यू बड़ी हो किससे, इसकी ग्रेटर देन हो किससे, जीरो से, तो यहाँ पर जो आर की वैल्यू होगी, अगर आर की वैल्यू बड़ी है जीरो से और आर की वैल्यू छोटी है जीरो से, तो हमारा आर की वैल्यू बड़ी होगी जीरो से, तो हमारा फलन कैसा होगा, निम्निष्ठ होगा। और आर की वैल्यू हमारी जो छोटी होगी जीरो से, वो तो फलन कैसा होगा, उच्चिष्ट होगा, ठीक है। यानी सीधी बात हम बता दें, अगर आर का मान हमारा माइनस आता है, ये आर का मान पॉजिटिव आता है, हमेशा पॉजिटिव में कैसा होगा, निम्निष्ठ होगा। और इसमें देखिए आर का मान ग्रेटर देन हो और यहाँ पर ग्रेटर देन होना चाहिए, तो हमारा कैसा फलन होगा, निम्निष्ठ होगा। यहाँ पर लेस देन होना है तो हमारा छोटा होने पर हमारा कैसा होगा, फलन उच्चिष्ट होगा। जब हमारा R T minus S square a less than हो जीरो से, ठीक है, तो हमारा फलन क्या होगा, ना तो उच्चिष्ट होगा और ना ही निम्निष्ठ होगा। ये पूछ लिया जाता है एग्जाम में, ठीक है, पूछ लिया जाता है कि इस इनके बड़े सवाल होते हैं तो एग्जामिनर चाहता है थोड़ा विद्यार्थियों से पूछे, उसको नॉलेज पता भी है कि नहीं है कि कहाँ फलन निम्निष्ठ होता है, कहाँ उच्चिष्ट होता है, या कह देते हैं उच्चिष्ट है तो आर की वैल्यू फाइंड करो, तो किसी तरीके से घुमा के वो आपसे सवाल पूछ सकता है। तो ये तीन चीज़ें, तीन स्टेप को आपको याद करना है। फर्स्ट स्टेप, इनका फर्स्ट बार डिफ्रेंशिएट करके जीरो के बराबर करना है, एक्स वाई की वैल्यू प्राप्त करना है। फिर इन तीनों को हमें जीरो के बराबर करने के बाद हमें दो इक्वेशन प्राप्त होंगे, एक्स वाई की वैल्यू मान प्राप्त करने के बाद स्टेप सेकंड पे हम डबल बार डिफ्रेंशिएट करेंगे, आर एस टी की वैल्यू फाइंड करेंगे, R T minus S square से हमें पता चलेगा कि हमारा फलन कैसा है, उच्चिष्ट है कि निम्निष्ठ है, कि ना ही उच्चिष्ट है कि ना ही निम्निष्ठ है, Maxima है कि Minima है, कि ना तो Maxima है ना ही Minima है। चलिए इस पर एक एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि आपको इससे क्लियर हो जाएगा कि हमने सवाल सही सीखा है या नहीं। चलिए हम इसके ऊपर एक एग्जाम्पल देखते हैं।
हमने एक एग्जाम्पल लिया है, इस एग्जाम्पल की सहायता से आपको पता चल जाएगा कि उच्चिष्ट और निम्निष्ठ हमें किस तरीके से निकालना है। देखिए, हमारा दिया गया है u equal to x y plus a cube upon x plus a cube upon y, ठीक है ना। यहाँ पर हमें फलन x और y दो हमें फलन दिया गया है x के रिस x और y के रिस्पेक्ट में, ठीक है ना। तो हमें बताना है कि या तो उच्चिष्ट होगा या निम्निष्ठ होगा या ना उच्चिष्ट निम्निष्ठ, किसी भी तरीके से वो आपको सवाल को हल करने पर आपको पता चल जाएगा। अगर होगा तो फलन का मान ज्ञात करो। तो हम यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले लिखते हैं u x y plus a cube upon x plus a cube upon y, इसको दे देते हैं हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है ना। तो सबसे पहले हमने क्या बताया था, स्टेप थर्ड को, सॉरी स्टेप फर्स्ट को हमें अपनाना है। और स्टेप फर्स्ट में हमने क्या बताया था, इसका फर्स्ट बार डिफरेंशिएट करेंगे x के रिस्पेक्ट में। तो x के रिस्पेक्ट में हमने डिफरेंशिएट किया तो यहाँ पर y आया और यहाँ पर इसका तो मान हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर ए क्यू प्लस और वन अपॉन एक्स का हमारा क्या हो जाएगा, minus one upon x square, ठीक है ना। तो del u upon del x, तो हमारी इसकी वैल्यू प्राप्त होगी y minus a cube upon x square, ठीक है। तो हमने बताया था इसका मान जीरो होता है, तो y minus a cube upon x square बराबर जीरो, तो हमारा y minus x square minus a cube बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो एक्स स्क्वायर बाई बराबर कितना, ए क्यू, ठीक है। तो इसको दे देंगे हम इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इसी तरीके से बाई के रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो del u upon del y बराबर क्या हो जाएगा, जब बाई के रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो d upon d upon d y इसका बाई का करेंगे तो वन हो जाएगा, यहाँ पर एक्स आएगा, इसका पूरा फंक्शन जीरो हो जाएगा, यहाँ पर ए क्यू और वन अपॉन वाई का minus one upon y square, ठीक है। तो x minus a cube upon y square del u upon del y, हमने बताया था क्या है, इसका जीरो हो जाता है तो x minus a cube upon y square बराबर जीरो, ठीक है। हमने बताया था ना स्टेप फर्स्ट में, स्टेप फर्स्ट में इसका मान जीरो, इसका मान जीरो हो जाता है, तो हमने वही रखा है, इसकी जगह हमने क्या रख दिया, जीरो रख दिया है, ठीक है। अब हमने इसका एलसीएम लेके, तो एलसीएम लेने पर x y square minus a cube और जो वाई स्क्वायर है वो जीरो में चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स वाई स्क्वायर बराबर ए क्यू। अब इसको हमने क्वेश्चन नंबर थर्ड, अब हमने इसके बाद क्या बताया था, जब हमें एक्स और दो समीकरण प्राप्त होंगे। इन दोनों समीकरण की सहायता से हमें एक्स वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो एक्स वाई की वैल्यू किस तरीके से फाइंड करनी है, जोड़ के, घटा के, गुणा के, भाग करके आपको स्वयं सोचना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इन दोनों का डिवाइडेशन हमें दिख रहा है तो डिवाइडेशन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम अगर इसका डिवाइड करते हैं तो डिवाइड करने पर हमें क्या प्राप्त होता है, जैसे हम समीकरण टू अपॉन थर्ड इसका हम डिवाइड करते हैं तो हमें क्या है, x square y upon x y square बराबर a cube upon a cube, ठीक है। तो हमें क्या है, एक एक एक्स से एक्स कट जाएगा, एक बाई से बाई कट जाएगा, ऊपर क्या बचेगा, y upon sorry x upon y बचेगा। एक्स अपॉन वाई की वैल्यू हमारी क्या मिली, वन, तो बाई बराबर क्या मिल गया हमें, एक्स, यानी एक्स बराबर वाई हमें मिल गया। तो हम ये एक्स बराबर वाई इसमें इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर देंगे तो हमें क्या है, एक्स की जगह हम वाई लिख दें तो वाई इंटू वाई स्क्वायर बराबर ए क्यू, तो क्या हो गया, वाई क्यू बराबर ए क्यू, तो वाई बराबर हमें क्या है, ए। तो इसी तरीके से हमारी क्या है वैल्यू क्या आ गई, एक्स कॉमा वाई बराबर हमें क्या मिल गया, ए, यानी एक्स बराबर वाई बराबर ए, यानी जो हमारे एक्स और वाई की वैल्यू आई वो क्या आ गई, ए कॉमा ए, ठीक है ना। जब ये जब ए हमारे मान कितने आ गए, ए कॉमा ए आ गए। अब हमें क्या करना है, हमने बताया था आपको थर्ड स्टेप, आपको सेकंड स्टेप आपको अपनाने के लिए, तो चलिए सेकंड स्टेप आपका अपनाते हैं। यहाँ पर अब सेकंड स्टेप करने के लिए सबसे पहले फिर से फलन लिख लेंगे, तो del u upon del x बराबर y minus a cube upon x square और del u upon del y बराबर x minus a cube upon y square, ठीक है ना, दिख रहा होगा। अब हमें क्या करना है, हमने सेकंड स्टेप अपनाते हैं। हमने क्या बताया था, इनका डबल बार डिफरेंशिएट करना है, तो del square u upon del x square, जब हम इसका डबल बार डिफरेंशिएट करते हैं एक्स के रिस्पेक्ट में तो इसका मान क्या हो जाएगा, वन, इसका मान जीरो हो जाएगा, और इसका मान हमें क्या मिलेगा, इसका मान पूरा हमें पूरा हमें मिलेगा, जैसे माइनस का ए क्यू बाहर आ जाएगा और वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है ना। तो हमारा क्या बचेगा, माइनस का टू अपॉन एक्स क्यू मिलेगा, ठीक है। तो माइनस माइनस प्लस, तो हमें two a cube upon x cube, ठीक है। तो हम ए, हमने बताया था इसको हम क्या मान सकते हैं, आर, तो आर की वैल्यू हमें क्या मिली, ए मिली, ठीक है ना। अगर एक्स और एक्स की वैल्यू हमारी क्या आई, ए, तो हम अगर इसकी सबसे पहले हम इसके मान देख लेते हैं। अब del square u upon del x into del y, इसका इसकी रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, ठीक है ना। तो हमें क्या प्राप्त होगा, तो हमें एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में हम जब ये डिफ्रेंशिएट करेंगे तो del del upon del x, यहाँ पर हम किसी एक को रख लेंगे x minus a cube upon y square, ठीक है। तो हम जब भी एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो इधर वन, इधर क्या है जीरो हो जाएगा। तो हमारी एस आर एस, तो हमारी एस की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। अगर हम इसका मान ए रखेंगे तो two a cube upon a cube cut जाएगा, तो आर बराबर वैल्यू कितनी आई टू, और एस की वैल्यू कितनी आई वन, और del square u upon del y square same हूबहू वही मिलेगा, माइनस का ए क्यू अपॉन माइनस का टू अपॉन बाई क्यू, ठीक है। तो two a cube upon y cube और बाई बाई की वैल्यू हमारी क्या है a cube, y sorry y की वैल्यू ए है, तो एक बाई की पावर थ्री ए की पावर थ्री, तो हमारी कितनी हो जाएगी वैल्यू ए क्यू। अब हम इससे कट जाएगा तो हमारी क्या है आर एस टी, तो जो टी की वैल्यू कितनी मिलेगी दो। अब हमें क्या है किस तरीके अब लगाना है हमें स्टेप थर्ड, तो स्टेप थर्ड हमें यूज़ करते ही पता चल जाएगा कि हमारा फंक्शन कैसा है, ठीक है ना। तो स्टेप थर्ड में हमने क्या बताया था आर टी, ठीक है, R T minus S square, ठीक है, R T, R T two into two minus one का स्क्वायर, तो फोर में से वन गया तो कितना बचा हमारा थ्री, थ्री जो कि बड़ा है जीरो से। जब भी हमने बताया था प्लस में है, इधर आर की वैल्यू भी पॉजिटिव में है और हमारा ग्रेटर देन जीरो है। जब भी आर की आर वैल की वैल्यू हमारी जी बड़ी है ज़ीरो से और R T minus S square भी हमारा बड़ा है ज़ीरो से, ठीक है ना, तो हमारा कैसा होगा फलन, निम्निष्ठ होगा। जब भी पॉजिटिव में आए, ठीक है ना, तो हमारा फलन कैसा होगा, निम्निष्ठ होगा, निगेटिव आए तो उच्चिष्ट होगा, उल्टा होता है सी, ठीक है ना। अब हम उसने कहा अब इसका मान ज्ञात करो, तो यू ए कॉमा ए यानी हमें पूरे फंक्शन में जो हमारा दिया गया उसमें हमें वैल्यू ए सब्सटीट्यूट कर देना है, A cube upon A plus A cube upon A, तो हमारा क्या हो जाए A square plus A square plus A square, तो बराबर टू ए स्क्वायर, तो ए हमारा क्या हो गया, सॉरी थ्री ए स्क्वायर, निम्निष्ठ फलन हो गया, ठीक है। तो इसी तरीके से हम उच्चिष्ट निम्निष्ठ निकाल सकते हैं। और अगर ये फंक्शन का मान माइनस तीन आता, ठीक है, तो हमारा फंक्शन और इधर ग्रेटर देन आना चाहिए आर की वैल्यू, ठीक है, पॉजिटिव, तो हमारा फलन कैसा होगा, उच्चिष्ट होगा। अगर हमारा लेस देन आता है R T minus S square, ठीक है ना। यानी इसका मान अगर बड़ा होता, इसका छोटा होता, तो हमारा कैसा होगा, ना तो उच्चिष्ट ना ही निम्निष्ठ। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा एग्जाम्पल के द्वारा। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाले और भी नोटिफिकेशन अगले वीडियो में हम आपको बता देंगे परवलय, अति परवलय और दीर्घवृत्त किस तरीके से हम फाइंड करते हैं। तो जुड़े रहिए हमारी ऐसी वीडियो में, मज़ेदार वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए क्योंकि मेहनत से बना रहे हैं आप लोगों के लिए, तो आप भी हमें सपोर्ट दिखाइए। धन्यवाद।